आज फिर से लिए कर आई हूँ आपके लिए एक नई वीडियो आज शेयर कर रही हूँ पराने टीशिर्से बहुत ही कमाल की reuse ideas हम सभी के पास पुराने टीशिर्स तो होते हैं जिने हम बाहर भी नहीं फैंक सकते और इतने पुराने होते हैं कि उन्हें हम किसी को दे भी नहीं सकते तो मैंने सोचा क्यों ना इन टीशेट का reuse किया जाए जिसे से ये टीशेट इस्तमाल में भी आजे और हमें फैंक नहीं मिला पड़े आप सोच भी नहीं सकते इतने अच्छा तरीके से इनका बीना सुई धागे बीना सिलाई मशीन के आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपके पर सिलाई मशीन नहीं है और आप ज़्यादा मेंनत मीं नहीं कारना चाहते तो एकदम इजी और यूसफुल आइडिया आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो चलिए देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले ये एक टीशिट ली है मैंने इसी इस तरह से बिचा कर रख दिया है फिर इस तरीके से मैं अंदाजे से ही मेजरमेंट लेकर बाजियों के नीचे से सीधे सीधे काट रही हूँ इस तरीके से इसे कट कर लिया अब इस टीशिट को मैंने उल्टा कर लिया है और उपर की साइड जहां पर फोल्डिंग नहीं है वहां पर जहां से हमने कट किया है वहां पर इस तरीके से पकड़ लेंगे थोड़ा थोड़ा टीशर को मोड़ते हुए और फिर कोई डोरी लेनी है इस तरीके का धागा लेना है जो भी आपके पास एवी लेवे हो वो और यहां पर अच्छे से टाइटली बांद लीजिए यह देखे मैंने यहां पर इस तरीके से इसे बांद लिया है और इसी सीधा कर लिया है इस तरह से यह हमारा तयार हो गया है मिक्सी का कवर मिक्सी का इस्तमाल तो हम हर रोज करते ही है या फिर दिन में कई पर भी करते हैं तो mixi को बार बार box से निकालना या फिर ऐसा कोई organizer है जिसमें से mixi निकालना रखना हमें बहुत ही जंजट वाला काम लगता है और या kitchen की shelf पर हम इसे ऐसे ही रखते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा oily और गंदी हो जाती है बहुत ही ज़्यादा दोल मेटी और दाग लग जाते हैं आप appliances को जितने अच्छे से cover करके रखेंगे उतना अच्छा है आप इस तरह से cover बना सकते हैं जिसे लगाना और निकालना बहुत ही ज़्यादा आसान हो और हमें इस cover को यूज करने में कोई आलस मीना आए और आपका mixer बहुत अच्छे से साफ सुत्रा रहेगा अब चलते हैं अगले idea की और मैंने एक और टीशेट ली है आपके पास जैसी भी टीशेट हैं ले सकते हैं उसे भी इस तरीके से जो बाजुमों वाला हिस्सा है वहां से इस तरह से काट कर अलग कर लीजिए इसे भी हमें उल्टा कर लेना है और जैसे हमने पहले किया था व बस इस तरीके से आपको इसे बान लेना है फिर इसे सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद इसे अच्छे तरह से इस तरह से खीच लेना है यह जो गाट लगाई है उसे एकदम से टाइट कर लेना है फिर जो फोल्डिंग वाला हिस्सा है उस पे छोटा सा कट लगाएंगे इ वैसे हम सलवार और बेटी कोट के पे नाड़ा डालते हैं, बिलकुल वैसे, अब दूसरी तरह से भी कट लगा कर हम इस डूरी को निकाल लेंगे, यह हमारी डूरी डल चुकी है, अब हमें क्या करना है, हमें लेने हैं पुराने कपड़े, जैसे पुराने साड़ियां, चुन कर भी उस कोटन का इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर भदार से असानी से रूई मिल जाती है, बहुत ज़्यादा सस्ती होती है, वो भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसमें रूई भी भर सकते हैं, यह बहुत ज़्यादा अच्छा सॉफ्ट डिजाइनर कुशन बनकर तयार हो जाएग आप भी इस तरह से कई सारे रंगों में गोल कुशन बना कर त्यार कर सकते हैं जो आपके घर की शान को बढ़ा सकते हैं और आपके घर को डेकोर करने में बहुत जादा काम आएंगे एकदम आसान तरीका है इसे आप बना सकते हैं अब अगला आइडिया इसके लिए भी मैंने लिया एक और पुराने टीशेट जिसके उपर थोड़ी से दाग लगे हुए हैं अगर आपके पास भी कोई ऐसी टीशेट है जिसमें छोटे-छोटे कट लगे हुए हैं आप उस टीशेट का इस्तमाल कर सकते हैं इसे भी मैंने जैसे पहले टीशेट को काटा है सेम वैसे ही काट लिया है ये वाला हिसा बाजियों के निचे से काट कर निकाल लिया है आप यहाँ पर मैंने एक गते का बॉक्स लिया है आप अपनी पसंद से कोई भी बॉक्स ले सकते हैं बॉक्स के साइज के हिसाब से टीशिट लेनी है देखे इस तरह से ये जो बॉक्स का फोल्डिंग वाला हिस्सा है उसमें इस तरह से टीशिट को पहनाएंगे बहुत ही असानी से इसमें ये चड़ गया है यहां से इस तरह से टीशिट पर कट लगाऊंगी टी-शिट के कॉर्णर पर छोटा सकट लगा कर होल करना है जहां पर एक साइट से सेफटी पिन की मदद से डोरी डाल रही हूं और दूसरी साइट से डोरी निकाल लोंगी इस तरह से डोरी को डाल लिया है बॉक्स के पीछे की साइट पर आपको क्या करना है अगर आप सुई धागे का इस्तमाल नहीं करना चाते तो फेविकल या गलूगन का इस्तमाल करके या फिर फेब्रिक गलूग आता है उसका इस्तमाल करके इसे चिपका लिजिए मैंने फेविकल से इसे इस तरह से फोल्ड करके चिपका लिया है या इस तरह से सुईदागे से भी आप टांके लगा सकते हैं बहुत ही ज़दा असान है बस ये फोल्ड कपड़ा है वहाँ पर थोड़े थोड़े टांके लगा लीजिए तो ये अच्छे से बंद जाएगा आप ऐसे भी इसे छोड़ सकते हैं लेकिन वो पूरा लटकता रहेगा अच्छा नहीं लगता गंदा दीखता है इस तरह से इसे थोड़ा चिपका लेंगे ये ज़यदा अच्छा है मैंने फेवी कोल से इसे चिपका दिया ये ज़यदा अच्छा हो गया है आप देख सकते हैं यह हमारा और्गनाइजर बनकर तियार हो चुका है मैंने बॉक्स का अंदर वाला हिस्सा भी काटा नहीं उसे अंदर ही फोल्ड किया है इसे से मजबूती ज़्यादा रहती है इस तरीके से आप इसे बंद भी कर सकते हैं और खुला भी रख सकते हैं आप अपने हिसाब से बॉक्स बना कर उसमें साड़ियां, बैटशिट और जो कप्टे आप इस्तमाल नहीं करते उने भी रख सकते हैं मैंने ये छोटा बॉक्स बनाया है तो मैं इसमें छोटी-छोटी शीशियां रख रही हूँ ये शीशियां मेरी मम्मी की दवाईयों की हैं दवाईयां ढूणने में दिख करना हो तो आप भी इस तरह से और्गनाईजर बना कर दे सकते हैं ये ओपन भी नहीं रहेगा, आप इसे अच्छे जबान भी कर सकते हैं अगला आइडिया, यहाँ पर मैंने एक और पुरानी टीशेट ली है, ये काफी पुरानी टीशेट है इसे मैंने बिचा लिया है और इसकी एक बाजू को काट रही हूँ बाजू को काट लिया है, बाजू के बड़े वाले हिस्से को इस तरह से पकड़ कर फोल्ड कर रही हूँ इसके बाद इस फोल्ड किये हुए हिस्से को पत्ली टोरी से बान दिया है अब उपर वाले छोटे हिस्से पर कट लगाकर पत्री डोरी डाल रही हूँ इसमें यहाँ पर मैंने उनकी डोरी ली है आप कोई भी डोरी ले सकते हैं यह हमारा पानी की बोतल रखने का और्गनाईजर बनकर तयार हो गया है और वो भी बहुत असानी से आप इसमें अपनी पानी की बोतल रख सकते हैं इसमें पानी कर्मियों में काफी टाइम तक ठंडा रहेगा और जर्दियों में पानी काफी टाइम तक गरम रहेगा और हमें बोतल पकडने भी असानी रहेगी तो कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर बताईएगा उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें और साथ की साथ सब्सक्राइब जरूर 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 करें थैंक यू